Hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे पॉलिसी बाज़ार में आप अपना अकाउंट कैसे खोलेंगे। ओके, सो फर्स्ट आपको पॉलिसी बाज़ार वेबसाइट को ओपन कर लेना होगा। आप चाहे तो एंड्रॉयड एप्लीकेशन, आईओएस एप्लीकेशन में भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ओके, फिलहाल मैं यहाँ पे वेबसाइट में आ चुका हूँ। Then आपको इस टाइप का इंटरफेस दिख रहा होगा। फर्स्ट आपको साइन इन पे क्लिक करना है। ओके, साइन इन पे क्लिक करने के बाद आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। अब यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। ओके, चाहे तो आप लोग मोबाइल नंबर से भी साइन इन कर सकते हैं या फिर व्हाट्सअप के द्वारा भी कर सकते हैं या फिर आप गूगल के द्वारा भी कर सकते हैं। जो भी ईमेल आईडी लॉगिन होगा आप उसके द्वारा भी यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। ओके, तो फिलहाल मैं यहाँ पे साइन इन विद गूगल कर लेता हूँ। Then यहाँ पे ऑलरेडी हमारी एक ईमेल आईडी लॉगिन है तो मैं इससे इसको लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन करने के बाद जो है यहाँ पे मैं अपना मोबाइल नंबर डाल दूँगा because mobile number भी कंपलसरी है। Then जैसे आप लोग अपना मोबाइल नंबर डालेंगे यहाँ पे आपको please help us verify your number, change mobile number का आपको ऑप्शन मिलेगा। फिलहाल हमें मोबाइल नंबर चेंज नहीं करना है, I am not robot पे हम क्लिक करेंगे, then continue पे क्लिक करेंगे। ओके, then यहाँ पे आपको एक ओटीपी आएगा जो भी आपने मोबाइल नंबर डाला था। Then जैसे आप लोग अपना मोबाइल नंबर डालेंगे आपका जो अकाउंट रहेगा वो क्रिएट हो जाएगा। My account में मैं जाता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हमारा अकाउंट है वो यहाँ पे आ, इतना रेडी हो चुका है। Then उसके बाद हम यहाँ पे जो अपनी नाम डाल लेते हैं अपना जो भी नाम रहेगा my account में जाके। Okay, Ritik B H A G A T. Okay, then यहाँ पे हम अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल लेंगे। Okay, so date of birth जो है हमारी then two thousand. Okay, so यहाँ पे हमने अपनी डेट ऑफ बर्थ भी डाल दिया है। Then continue पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद देखिए कि नमस्ते, great to have you back. Okay, तो यहाँ पे जो हमारा अकाउंट है वो यहाँ पे रेडी हो चुका है एंड आपको यहाँ पे कुछ गिफ्ट वाउचर भी देखने को मिल रहा है। अकाउंट पे आप लोग जाएंगे तो आपका जो अकाउंट है यहाँ पे लॉगिन हो चुका है। ओके, then अगर आपको कभी भी लॉगिन करना रहेगा ना दोबारा से, तो आपने जो मोबाइल नंबर डाला था, ईमेल आईडी डाला था, उसके माध्यम से आप लोग यहाँ पे दोबारा से लॉगिन कर सकते हैं। Because यहाँ पे आपको ऐसा कुछ पासवर्ड डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। प्रोफाइल पे हम जाते तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आपको इसको और भी सेटअप करना रहेगा तो आप वो कर सकते हैं, जैसे कि मेल है, then annual income कितनी है वो आप लोग डाल सकते हैं, मैरिटल स्टेटस क्या है आपका, फ़िलहाल सिंगल है, इनकम हम वो डाल लेते हैं। Then city आपकी कौन सी है, सिटी के बाद आपका मोबाइल नंबर, देन आपका ईमेल एड्रेस, ठीक है। देन आपको सेव डिटेल पे क्लिक करना है और आपका जो अकाउंट रहेगा इस तरीके से पूरा का पूरा ये रेडी हो जाएगा, ठीक है। ये आपकी पर्सनल डिटेल्स है, अगर आपको फैमिली डिटेल्स डालना है तो वो भी आप लोग यहाँ पे डाल सकते हैं। ऐड अ फैमिली मेम्बर पे हम क्लिक करेंगे। अब जैसे कि हम अपनी मदर्स का डालना चाहते हैं तो हमने डाल दिया मदर, मदर का नाम डाल लेंगे, देन मदर की डेट ऑफ बर्थ, एंड अगर आपको एसेट है आपके पास में, उसको अगर you have not added any vehicle at, तो अगर आपको कोई व्हीकल को ऐड करना है तो आप उसको भी ऐड कर सकते हैं यहाँ पे, उसका भी आप insurance यहाँ पे ले सकते हैं। ओके, सो ये आपका प्रोफाइल बन चुका है इस तरीके से। डैशबोर्ड में जाएंगे तो आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। एंड पॉलिसी बाज़ार में आप इस तरीके से अपनी प्रोफाइल बना सकते हैं, अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। Okay, so topic is cover. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।